आनंद का फंडा के आज के एपिसोड में सबसे पहले हम awfis Space Solutions लिमिटेड के आईपीओ को डिटेल में स्टडी करते हैं। काफी कुछ है यहाँ पे सीखने के लिए, इंटरेस्टिंग डेटा प्रेजेंट करने वाला हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ऐसे कुछ लोग होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ ग्रे मार्केट प्रीमियम जाना चाहते हैं, तो उनके अपडेट के लिए इस आईपीओ में ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है 43% का, 383 है आईपीओ का प्राइस और ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है 165 का। Initially grey market premium open हुआ था 70 के आसपास का और धीरे-धीरे बढ़ता गया बिकॉज इस वीक में मेन लाइन आईपीओ में ये सिंगल आईपीओ है, ये इसे बेनिफिट मिल रहा है, जिसकी वजह से सारा एक्शन आपको इसी आईपीओ में मिलने वाला है और इस आईपीओ का ग्रे मार्केट प्रीमियम अच्छा खासा चल रहा है। रिटेल में अगर आपको एक लॉट में अलॉटमेंट मिलता है तो as per grey market premium 4900 का प्रॉफिट होने की एक्सपेक्टेशंस है और एचएनआई कैटेगरी में 68,000 रुपीस के प्रॉफिट होने की एक्सपेक्टेशंस बनी हुई है। कंपनी की बात करें तो 2014 में कंपनी इंकॉर्पोरेट हुई थी, वर्क स्पेस सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है इंडिया में। अगर आप इनके कंप्लीट क्लाइंट्स को चेकआउट करोगे तो यहां पे चेकआउट करिएगा 2200 के ऊपर इनके पास क्लाइंट्स है और हर एक फील्ड के है, पर सबसे ज्यादा क्लाइंट इनके पास 46% होने वाला है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के, नेक्स्ट 11% के आसपास होने वाले हैं consumer services and professional services के। तो ये इनके मेजर डोमिनेंट सेगमेंट हो जाते हैं। आईपीओ ओपन होगा ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मई को और क्लोज होगा 27 को। आईपीओ का अलॉटमेंट डिसाइड हो जाएगा 28 को, रिफंड या फिर आपको अपने शेयर्स मिल जाएंगे ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मई को और लिस्टिंग हो जाएगी थर्टीएथ ऑफ मई, यानी कि इससे पहले कि स्टॉक मार्केट में इलेक्शन का इंपैक्ट होगा इस आईपीओ की लिस्टिंग हो चुकी होगी। रिटेल में आपके पास 39 शेयर्स का एक लॉट होने वाला है। एचएनआई स्मॉल कैटेगरी में आपको मिनिमम 14 लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा और एचएनआई बिग कैटेगरी में आपको मिनिमम 67 लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। अगर रिटेल कैटेगरी को वन टाइम होना है और एक टाइम होने के लिए अगर हम माने कि हर एक यूजर सिर्फ एक एक लॉट के लिए अप्लाई कर रहा है जिसका अमाउंट होता है 14,937, तो जैसे ही हमारे सामने यहां पे 39,963 एप्लीकेशंस आ जाएगी, ये कंप्लीट आईपीओ रिटेल में एक टाइम फुल हो जाएगा, मतलब बहुत छोटा आईपीओ है। एचएनआई स्मॉल की कैटेगरी में सिर्फ 1427 एप्लीकेशंस में वन टाइम हो जाएगा और एचएनआई बिग कैटेगरी में 2854 एप्लीकेशंस में ये आईपीओ वन टाइम हो जाएगा। आईपीओ का टोटल साइज है मात्र 598 करोड़ का, 128 करोड़ है फ्रेश इशू और बैलेंस होने वाला है ऑफर फॉर सेल। एम्प्लॉयज को 36 रुपीस का एडिशनल डिस्काउंट भी है। क्यूआईबी के लिए मेजर 75% है, रिटेल के लिए सिर्फ 10% और एचएनआई कैटेगरी के लिए मात्र 15% का आईपीओ है। मतलब ये आईपीओ का साइज काफी छोटा है, मतलब इस आईपीओ का साइज काफी छोटा है और छोटा होने के साथ रिटेल और एचएनआई कैटेगरी में भी यहाँ पे काफी कम एलोकेशन होने वाला है। प्रमोटर्स की होल्डिंग बिफोर आईपीओ थी 41.5% और आफ्टर आईपीओ रह जाएगी 30% की। मेजर आईपीओ के लिए यहाँ पे फंड रेज किया जा रहा है कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए, वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट के लिए एंड जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए। फाइनेंशियल्स को अगर आप चेकआउट करोगे तो पिछले 3 सालों में फाइनेंशियल्स यहाँ पे ऑलमोस्ट डबल से ज्यादा हो गया है, जो अच्छा है। रेवेन्यू भी काफी अच्छा है, यहाँ पे 216 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 565 करोड़ इन्होंने क्लोज किया था लास्ट ईयर और 31 दिसंबर 2023 तक ऑलरेडी 633 करोड़ तक पहुंच गए। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में आपको लॉस देखने को मिलेगा। नेटवर्थ 247 करोड़ की है। रिजर्व्स ऑब्वियसली यहाँ पे नेगेटिव है, बोरोइंग्स का फिगर छोटा है।
अब यहाँ पे ना आपको इसके फाइनेंशियल समझने के लिए ना सबसे पहले इसके पीयर कंपैरिजन को करना पड़ेगा और पीयर कंपैरिजन को आप समझोगे तब आपको इसके फाइनेंशियल समझ आएंगे। तो सबसे पहले आप इसके पीयर कंपैरिजन के थ्रू फाइनेंशियल्स को समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे इनके पीयर कंपैरिजन हो गए वीवर्क एंड कोवर्क्स। अगर आप इन सब में चेकआउट करोगे तो सबसे पहले आपके लिए इंपॉर्टेंट फील्ड होती है earning before interest and tax. Earning before interest and tax यानी कि ईबीआईटी के कॉलम में आपको पता चलेगा सिर्फ ऑफिस है जहां पे जिस कंपनी का ईबीआईटी अभी तक पॉजिटिव गया है, तो ये आपके लिए एक एडिशनल बेनिफिट हो जाता है कि इसके पीयर कंपैरिजन के कंपैरिजन में इसके ईबीआईटी के फिगर्स बेटर है। पर हाँ, ओवरऑल प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखोगे तो वहां पे आपको लॉस ही मिल रहा है जो कंप्लीट कंपनी के लिए नेगेटिव हो जाता है। इस कंप्लीट आईपीओ का सबसे बड़ा नेगेटिव ही यही है कि कंपनी अभी तक प्रॉफिट मेकिंग नहीं है। इवन अगर हम फॉरेन कंट्रीज में बात करेंगे वहां पे भी वीवर्क का कंसेप्ट बहुत अच्छा है, पर अभी तक वहां पे भी इन्वेस्टर्स ने बहुत ज्यादा पैसे कमाए नहीं है इस कंसेप्ट पे। इन द सेम वे अगर आप रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड को चेकआउट करोगे, मैंने आपके लिए हाईलाइट कर दिया है 25% का था फाइनेंशियल ईयर 2023 में, और इसके कंपैरिजन में बाकी सब जगह यहाँ पे आपको नेगेटिव मिल रहा था। पैट मार्जिन ऑब्वियसली आपको नेगेटिव मिल रहा है, डिटेल्स बाकी आपके सामने प्रेजेंटेड है। मतलब इसके फाइनेंशियल से इसकी सबसे बड़ी कमजोरी वो भी इसलिए क्योंकि यहाँ पे हमें लॉस देखने को मिल रहा है। फाइनली मैं अपने ओपिनियन पे जाऊं उससे पहले अगर अभी तक आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट पे आपको फ्री डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स मिल जाएंगे। प्लस डीमैट होना एक बात है, साथ ही अगर आप हमारी टीम के लिए चाहते हैं कि वो आपके लिए mutual fund डिस्ट्रीब्यूट करे, प्रॉपर्ली मैनेज करे, तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें जाके आप हमारी टीम के साथ एक कॉल बुक करवा सकते हैं। फ्री कॉल होगा। अगर आप चाहते हैं कि हमारी टीम आपके फंड्स को मैनेज करे, इन्वेस्टमेंट्स में आपकी हेल्प करे, तो वहां पे जाके आप कंप्लीट फॉर्म भर सकते हो। अगर इस आईपीओ की कंप्लीट बात करें, ग्रे मार्केट प्रीमियम बहुत अच्छा है। लॉन्ग टर्म के लिए आफ्टर लिस्टिंग मैं इस कंपनी को जब तक मुझे कंफर्मेशन नहीं मिलेगा मैं भाग के काम करने की बिल्कुल कोशिश नहीं करूंगा। Just on the face of it, purely from listing and perspective, because इस हफ्ते में और कोई भी मेन लाइन आईपीओ नहीं है, आईपीओ का साइज बहुत कम है, छोटा आईपीओ है स्पेशली रिटेल और एचएनआई कैटेगरी में। प्लस अगर मुझे यहाँ पे एंकर बुक काफी अच्छे मिल जाती है तो मैं इस आईपीओ को कंसिडर कर लूंगा, but purely and purely for listing in perspective long term के लिए, क्योंकि ये कंसेप्ट अभी तक फॉरेन में इतना सक्सेसफुल नहीं हुआ है, कंपनी लॉस मेकिंग है, तो मेरे बेसिक कंसेप्ट्स में यहाँ पे ये अप्लाई नहीं होती है, तो उसमें मैं सोच समझ के काम करूंगा। ये मेरा पर्सनल आईपीओ का कंप्लीट ओपिनियन बन रहा है, पर हाँ लिस्टिंग गेन के पर्सपेक्टिव से काफी इंटरेस्टिंग आईपीओ हो रहा है। अपने ओपिनियन को कमेंट करके बताना मत भूलिएगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है expectations from tomorrow's market. General market trend अभी भी अप ट्रेंड में है। पुट कॉल रेशियो 1.15 के आसपास है जो काफी कंफर्टेबल हो जाता है। एफआईएस और डीआईएस का आप डेटा चेकआउट करेगा। FIs back to back sell कर रहा था, एक सेवनटीन ऑफ मई को एज एन एक्सेप्शन उसने परचेस किया, पर वापस से सेलिंग की तरफ वो आ चुका है। मेरा सिंपल से मुद्दे की बात यह है कि एफआईएस आज के दिन बहुत शॉर्ट है। मार्केट में एक बड़ा ब्रेकआउट के लिए सिर्फ डीआईएस की मदद से डिफिकल्ट हो जाएगा।
जिस समय एफआईएस भी उसे ज्वाइन करेंगे वो आपके लिए पहला हिंट हो सकता है, ध्यान रखिएगा इस बात को। विक्स को चेकआउट करोगे तो 21 के ऊपर जा चुका है और स्टेबली सस्टेन भी कर रहा है। फाइनली ऑप्शन राइटिंग के भी दिन आपके लिए वापस आ गए हैं। I am very sure आप में से काफी लोग ऑलरेडी ऑप्शन राइटिंग को भूल गए होंगे, बट यस आए वो पुराने दिन वापस से। Congratulation to you guys. Market के प्राइस एक्शन को स्टडी करते हैं, पॉजिटिव बना हुआ है। अब देखिए पॉजिटिव बना हुआ मतलब क्या हुआ कि मैं रैंडमली जाके कल निफ्टी या बैंक निफ्टी में परचेस कर लूंगा, पॉसिबल नहीं है। हमारे लिए एक पॉइंट ऑफ चेंज भी होना चाहिए। तो कल के लिए हमारा पॉइंट ऑफ चेंज होता है 22,280 का लेवल। इसके नीचे जाते ही हमारा माइंडसेट नेगेटिव चल जाएगा। और एक बार के लिए मुझे क्या लग रहा है, जिस तरीके से प्राइस एक्शन बना हुआ है ना, कल के दिन आपको पहले कुछ समय में या तो इनसाइड कैंडल पहले एक डेढ़ घंटे के अंदर अंदर मिलने की पॉसिबिलिटी है और इनसाइड कैंडल पे आपको ट्रेड मिल सकती है, या फिर रेंज की ट्रेड मिल सकती है कि पहले एक डेढ़ घंटे में मार्केट थोड़ा सा रुक जाए और फिर निकले। जब भी ऐसा होना उस पर ध्यान रखिएगा। पॉजिटिव काम करने का पहला समय होता है जब मार्केट इंपॉर्टेंट सपोर्ट के आसपास हो, बाउंस बैक करे, हमारे लिए बहुत ब्रिलियंट तरीका होता है। या फिर इनसाइड कैंडल का सेटअप मिल जाए निफ्टी में, तरीका होता है। या फिर अगर ऊपर ही जाना है तो जब मार्केट 22,580 को क्रॉस करेगा तभी हमारे लिए नई ट्रेड बनेगी, वरना नहीं बनेगी। आई होप आप समझ पा रहे हो। इसमें भी पहली दो ट्रेड में मैं ज्यादा इंटरेस्टेड रहूंगा क्वांटिटी के पर्सपेक्टिव में कि सपोर्ट पे मिल रहा है या फिर रेंज बना के निकल रहा है पॉजिटिव साइड पे। नेगेटिव साइड में जाने के लिए 22,280 के नीचे ही मैं बात करूंगा या सोचूंगा। इन दिस सेम वे अगर आप बैंक निफ्टी में चेकआउट करोगे ना तो कल के दिन बैंक निफ्टी बेटर प्लेस है काम करने के लिए। बैंक निफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट होने वाला है 47,800 का। अगर गैप डाउन होके इसके आसपास मार्केट में एक भी हमें एक ऐसी डोजी टाइप की कैंडल या फिर एक अपर विक की कैंडल मिल जाती है तो वो एक अच्छा रिवर्सल का एरिया हो सकता है जहां से बाउंस बैक के चांसेस होते हैं। या फिर रेंज में काम होकर निकल रहा हो वो भी एक बाउंस बैक के चांस होते हैं। फ्रेश नया मूव स्टार्ट होगा 48,250 के ऊपर, विच इज एब्सोल्युटली ओके. उसमें मैं इतना ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहूंगा, पर इन दो केसेस पे काफी इंटरेस्ट बना रहेगा। इससे पहले मैं आगे जाऊं, आप में से कुछ लोगों की क्वेरी आ रही है कि अनंत अभी आपके बर्थडे यानी कि एटीन्थ ऑफ मे वाले दिन बर्थडे नाम के कोड से आपको 18% का डिस्काउंट मिल रहा था Mobile app पे हर एक कोर्सेज में। आप में से काफी लोगों ने मिस कर दिया क्योंकि या तो आपने हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं कर रखा था या फिर आपने वीडियो नहीं देखा उस समय पे, बिकॉज ये रेगुलर वीडियोस नहीं आ रहे थे तो आपसे मिस हो गया। तो आप सभी के लिए अगले 4 घंटे के लिए वो कोड मैं वापस से ओपन कर रहा हूं, सिर्फ वो 4 घंटे के लिए ओपन होगा। बाई चांस किसी से मिस हुआ है, यूज करना चाहता तो आप कर सकते हैं। कल का ओवरऑल माइंडसेट पॉजिटिव रहेगा, पॉजिटिव साइड ट्रेंड ढूंढने की ज्यादा अच्छा करेगी। ऑप्शन सेलिंग करनी हुई मुझे तो सुबह साढ़े नौ पौने दस के आसपास करके कवर अप करना पड़ेगा मुझे साढ़े बारह बजे के बाद, क्योंकि साढ़े बारह बजे के बाद जिस तरीके का प्राइस एक्शन है ना, कल या फिर परसों के दिन एक बड़ा मूव इधर डायरेक्शन में आ सकता है। तो आपको साढ़े बारह से पहले पहले ऑप्शन राइटिंग एक बजे से पहले पहले क्लोज करके रखनी पड़ेगी, इस चीज का ध्यान रखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाएगा। एक इंपॉर्टेंट वीडियो आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। Happy learning and we will see you very soon.